ipl जिसका क्रिकेट फैंस को पूरे साल बेसब्री से इंतज़ार रहता है, वो अब एक एक दिन करके पास आता जा रहा है। जी हाँ, IPL 2024 22 मार्च से शुरू होने जा रहा है और IPL 2024 का सबसे पहला मैच चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बीच में चेन्नई में खेला जाएगा। इस बीच कई क्रिकेट दिग्गजों की तरफ से स्टेटमेंट सामने आ रहे हैं और कुछ टिप्पणियां सामने आ रही हैं टीम्स और प्लेयर्स के लिए। हाल ही में एक स्टेटमेंट gautam gambhir की ओर से भी सामने आया और उन्होंने कहा कि प्लेयर्स को ऑफ फील्ड एक्टिविटीज़ के बजाय टीम को टाइटल जिताने पर फोकस करना चाहिए। जी हाँ, आने वाले ipl से पहले gautam gambhir ने कहा कि ipl ग्लैमर और bollywood के बारे में नहीं है, बल्कि वो एक अपॉर्चुनिटी है प्लेयर्स के लिए खुद को एक्सप्रेस करने का और अपना बेस्ट क्रिकेट खेलने के लिए। KKR के mentor gautam gambhir ने कहा कि मैंने डे वन से क्लियर रखा था कि ipl मेरे लिए एक सीरियस क्रिकेट है और ये bollywood और after party स्टफ के बारे में नहीं है, बल्कि ये एक अपॉर्चुनिटी है प्लेयर्स के लिए एक कॉम्पिटिटिव क्रिकेट खेलने का और खुद को एक्सप्रेस करने का। KKR ने अपना लास्ट ipl टाइटल 2014 में जीता था और KKR ने इस साल gautam gambhir को एज अ मेंटोर साइन किया है। KKR थर्ड फ्रेंचाइजी है मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बाद में जिन्होंने सबसे ज़्यादा ipl टाइटल्स जीते हो, लेकिन बीते कुछ सालों में KKR का टफ टाइम रहा है और उन्होंने एक भी ipl टाइटल नहीं जीता है। gautam gambhir ने KKR के फैंस की तारीफ में ये भी कहा कि कैसे उनके फैंस उनके लिए काफ़ी ज़्यादा पैशनेट और लॉयल हैं और उन्हें उनकी टफ टाइम में सपोर्ट किया है और इसी वजह से टीम को उनके चेहरे पे स्माइल लाने के लिए अपना बेस्ट क्रिकेट खेलना चाहिए और टीम को टाइटल जितवाना चाहिए। आपकी इस पर क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए क्रिकेट ज्ञान को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी हम न्यू वीडियोज़ के साथ आएँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा।